Hey guys, welcome back to my YouTube channel. और आज की इस video में हम दो सॉकेट, दो स्विचेस और एक इंडिकेटर की wiring करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हम इसे डायग्राम के थ्रू समझ लेंगे और फिर हम इसे प्रैक्टिकली करके देख लेंगे। गाइस, जितने भी टूल मैं मेरी video में यूज करती हूँ उनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप चाहे तो चेक कर सकते हैं। आप मुझे Instagram पे भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पे आप अपने क्वेश्चन मुझे डीएम कर सकते हैं। गाइस, इस video के लिए मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी, आपकी रिक्वेस्ट पे ही मैं ये video बना रही हूँ। तो चलिए पहले हम इसका डायग्राम देख लेते हैं। तो गाइज, इस बोर्ड की हम फेज, न्यूट्रल और अर्थिंग तीनों wiring करेंगे। तो सबसे पहले हम फेज wiring कर लेते हैं। फेज wiring के लिए हम रेड कलर का वायर यूज करते हैं। तो सबसे पहले हम फेज वायर स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। अब हम यही फेज वायर इंडिकेटर के नीचे वाले टर्मिनल और आगे वाले स्विच के भी नीचे वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। अब हम इस स्विच का इस सॉकेट के साथ कनेक्शन कर देते हैं। इस स्विच से हमारे सॉकेट ऑपरेट होगा। तो इस स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से सॉकेट के एल वाले टर्मिनल पर हम एक फेज वायर कनेक्ट कर देंगे। और इसी तरीके से हमें यहाँ की भी wiring कर देनी है। तो स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से सॉकेट के एल वाले टर्मिनल को हम कनेक्ट कर देते हैं। तो ये तो हो गई हमारी फेज wiring. अब हम न्यूट्रल wiring भी कर लेते हैं। तो न्यूट्रल wiring के लिए हम ब्लैक कलर का वायर लेते हैं और इसे हम कनेक्ट करेंगे सॉकेट के एन वाले टर्मिनल पर। आप चाहे तो इस टर्मिनल पर भी ये वायर कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहां से ही हम ये न्यूट्रल वायर इस टर्मिनल पर भी कनेक्ट कर देंगे। अब हम इंडिकेटर की भी न्यूट्रल wiring कर देते हैं। तो यहीं से हम एक न्यूट्रल वायर उठाएंगे और इसे हम इंडिकेटर के ऊपर वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देंगे। तो इस तरीके से हमारे बोर्ड की न्यूट्रल wiring हो जाएगी। अब हम कर लेते हैं अर्थिंग wiring. तो अर्थिंग wiring के लिए हम ग्रीन कलर का वायर लेते हैं और इसे हम कनेक्ट करेंगे सॉकेट के अर्थिंग वाले टर्मिनल पर। तो गाइज, यहाँ पर हमने ये अर्थिंग वाला वायर कनेक्ट कर दिया है। वैसे ही इस सॉकेट में भी हमें ये अर्थिंग wiring कर लेनी है। तो इस सॉकेट के इस ऊपर वाले टर्मिनल पर यानी कि अर्थिंग वाले टर्मिनल पर हमें ये ग्रीन कलर का वायर कनेक्ट कर देना है। तो इस तरीके से हमारी अर्थिंग wiring भी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम इस स्विच पर ये फेज वायर कनेक्ट करेंगे और फिर हम इंडिकेटर और आगे वाले स्विच पर भी ये फेज वायर कनेक्ट कर देंगे। तो इतनी फेज wiring हमारी हो गई है। अब हम फेज wiring कर लेते हैं स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से सॉकेट के एल वाले टर्मिनल तक। वैसे ही हम इस सॉकेट में भी ये wiring कर लेंगे।
तो गाइस फेज wiring हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम न्यूट्रल wiring कर लेते हैं। तो न्यूट्रल wiring के लिए हम न्यूट्रल वायर को सॉकेट के एन वाले टर्मिनल पर, इंडिकेटर के ऊपर वाले टर्मिनल पर और इस सॉकेट के एन वाले टर्मिनल पर कनेक्ट कर देते हैं। तो गाइस फेज और न्यूट्रल wiring हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम कर लेते हैं अर्थिंग wiring. तो अर्थिंग wiring के लिए हम ग्रीन कलर का वायर लेंगे और इसे हम कनेक्ट करेंगे सॉकेट के अर्थिंग वाले टर्मिनल पर। तो गाइस सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल पर हमने ये अर्थिंग वाला वायर कनेक्ट कर दिया है। अब हमें सॉकेट के दूसरे वाले टर्मिनल पर भी अर्थिंग के लिए वायर कनेक्ट कर लेना है। तो सॉकेट के इस टर्मिनल से लेके इस टर्मिनल तक हमें एक ग्रीन कलर का वायर कनेक्ट कर लेना है। तो गाइस wiring हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम इसे बॉक्स में फिट कर लेते हैं और फिर हम इसे टेस्ट करके देखेंगे। तो गाइस पीछे से पावर को मैंने ऑन कर दिया है। आप देख सकते हैं कि इंडिकेटर में पावर आ गई है। सॉकेट को आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से यूज कर सकते हैं। इस तरीके से आप इस वाले बोर्ड की wiring करना घर पे ही आसानी से सीख सकते हैं। video अच्छी लगी है तो लाइक करें। अगर आपका कोई क्वेश्चन या सजेशन है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में ऐसी किसी और video के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.